Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Abans holdings IPO guys, ये ipo अगले हफ्ते ओपन हो रहा है और आज के इस वीडियो में उसका कंप्लीट एनालिसिस करेंगे। तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी 8 दिसंबर का, जिसमें gmp के बारे में बताया था, जितने भी आईपीओज ओपन है या फिर ओपन होने वाले उसमें 8 दिसंबर की gmp के बारे में बताई थी, जिसमें मैंने Abans Holdings ipo भी कवर किया था, जो मैंने कहा था कि अबेंस इसका, इस कंपनी का Abans Holdings जो है, इस ipo का कंप्लीट एनालिसिस मैं बहुत जल्द लाने वाला हूं। तो आज के इस वीडियो हम लोग इसी ipo का कंप्लीट एनालिसिस जानेंगे, इसका फंडामेंटल, इसके फिनेंशियल्स इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर इन सभी चीज़ों को आज के इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, जैसा कि देख सकते हैं हम लोग स्क्रीन पे आ चुके हैं Abans Holdings ipo, जिसका फुल नेम है Abans Holdings limited. ये कंपनी जो है 2009 में इनकॉर्पोरेट हुआ था Abans Holdings limited के नाम से, जो कि फिनेंशियल सर्विसेज में इंगेज है, जो और financial services, gold refining, jewellery, commodities trading और एग्रीकल्चरल ट्रेडिंग और वेयर हाउसिंग जैसी चीज़ों में कंपनी जो है यहाँ पे फिनांस करती है, यहाँ पे इंगेज बिजनेस करती है। इसके साथ साथ कंपनी यहाँ पे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और रियल एस्टेट में भी बिजनेस करता है। इसके और कंपनी जो है यहाँ पे अपने एबेंस ग्रुप का ही एक मतलब फिनेंशियल सर्विसेज आर्म है। ये कंपनी जो है मतलब कह सकते हैं कि एबेंस ग्रुप बहुत बड़ी कंपनी है और इसी कंपनी का एक सब्सिडियरी कंपनी है फिर जो कि फिनेंशियल सेक्टर में ये कंपनी काम करती है। Abans Holdings कंपनी जो है ये मतलब कि एनबीएफसी सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है, मतलब कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज कह सकते हैं, जो कि एक तरह का लोन प्रोवाइड कराती है। उसके साथ साथ कंपनी ग्लोबल इंस्टीट्यूशनल ट्रेडिंग भी करती है, इक्विटीज़, कमोडिटीज़ और foreign exchange, private client stock broking, depository services और asset management services, investor investment advisory भी कंपनी करता है, एडवाइजरी सर्विसेज भी देती है। इसके साथ साथ वेल्थ मैनेजमेंट सर्विस भी कंपनी जो है कॉर्पोरेट, इंस्टीट्यूशनल और हाई नेटवर्थ क्लाइंट्स को कंपनी जो है इन सभी चीज़ फैसिलिटी जो है प्रोवाइड कराती है। अब बात करते हैं कंपनी के बिजनेस मॉडल के बारे में, जो कि डिवाइड किया गया है तीन पार्ट्स में इसका डिवाइड किया गया बिजनेस मॉडल, जो कि देख सकते हैं पहला फिनांस बिजनेस में करती है कंपनी, दूसरा एजेंसी बिजनेस है, तीसरा है कैपिटल और अदर बिजनेस। तो हम लोग वन बाय वन इन तीनों को डिस्कस करेंगे। तो पहले हम लोग फिनांस बिजनेस को डिस्कस करते हैं। कंपनी यहाँ पे आरबीआई Registered एनबीएफसी, जो कि नॉन बैंकिंग टेकिंग है, यहाँ पे एनबीएफसी आरबीआई के रजिस्टर्ड में एनबीएफसी है जो कि ऑपरेट होता है। और अभी अगर देखा जाए तो आ, अभी एनबीएफसी बहुत सारे कंपनीज है जो फेक में भी देखने को मिल रहा है। तो हम लोग इसका देखेंगे कि आरबीआई में ये वाकई में रजिस्टर है या फिर नहीं। तो गाइज हम लोग आ चुके हैं आरबीआई के जो जितने भी एनबीएफसी कंपनीज आरबीआई Registered है उनके इसके पीडीएफ पे आ चुके हैं, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे 403 सीरियल नंबर में आप लोग यहाँ देख सकते हैं Abans प्राइ-, फाइनेंस प्राइवेट लिमिटेड, जो कि पहले Abans finance limited के नाम से भी जाना जाता था और उससे पहले सोफ्ट कॉमट्रेड प्राइवेट लिमिटेड के नाम से देख सकते हैं ये जो कंपनी है abans finance, ये लिस्टेड है पहले से। तो यहाँ पे जैसा भी मैंने abans Holdings की एक और सब जो फिनांस सेक्टर में कंपनी काम करती है वो आरबीआई Registered है एनबीएफसी के मामले में। तो यहाँ पे आप लोग इसके डेटा को देख सकते हैं। तो अब आप लोग देख चुके हैं कि फिनांस बिजनेस में कंपनी जो है सो आरबीआई Registered है। और इसके साथ साथ अब दूसरा है यहाँ पे एजेंसी बिजनेस। तो कंपनी यहाँ पे देखिएगा तो एक SEBI Registered stock और कमोडिटी एक्सचेंज ब्रोकर है, जो कि मतलब कि कह सकते हैं मेंबरशिप के साथ कंपनी प्रोवाइड कराती है सभी स्टॉक एक्सचेंज, जितने भी इंडिया में सभी स्टॉक एक्सचेंज है, जैसे B S E, N S E, M S E I, M C X, N C D E X, I C E X, इन सभी स्टॉक्स के एक्सचेंज के बारे में तो आप लोग जानते ही हैं। ये सभी जो है सो SEBI Registered स्टॉक्स है और कमोडिटीज़ एक्सचेंज ब्रोकर है, जो कि एजेंसी के बिजनेस करती है कंपनी। इसके साथ साथ कंपनी यहाँ पे कैपिटल और अदर बिजनेसेस भी करती है, जिसमें यहाँ पे कैपिटल बिजनेस जो करती है, जिसमें यहाँ इंटरनल ट्रेजरी ऑपरेशन करती है, जो कि कैपिटल फंड्स को एक्सेस करने में मैनेज करता है। अब ये तो थी कंपनी के बिजनेस के बारे में, जो कि डिवाइड किया गया तीन पार्ट्स में। अब यहाँ पे कंपनी जो है आ, एक होल्डिंग कंपनी है, प्राइमरी जो है ये होल्डिंग कंपनी है, और इसके साथ साथ कंपनी अपने सभी बिजनेसेस को जो है सो सेवनटीन जो कि सत्रह सब्सिडियरीज में कंपनी बिजनेसेस करती है, जिसमें से यहाँ देख सकते तीन जो है यहाँ पे इसके डायरेक्ट सब्सिडियरीज है और फोर्टीन जो है इनडायरेक्ट या स्टेप डाउन सब्सिडियरीज है। और इसके साथ साथ जो कि देखा जाए तो कंपनी के पास अभी लगभग तीन कंट्रीज़ में जो है कंपनी बिजनेस करता है। अभी इसका एक्टिव जो बिजनेसेस है लगभग छः कंट्री में इसका बिजनेस है, जिसमें से ईस्टर्न कॉन्टिनेंट्स है, जो कि इसमें ईस्टर्न कॉन्टिनेंट्स में कंपनी जो है काम करती है। Hong Kong, UK, UAE, China, Mauritius, India, इन सभी छः कंट्रीज़ में कंपनी का बिजनेस है। अब हम लोग इसके जो सेवनटीन सब्सिडियरीज कंपनी है इसके बारे हम लोग जान लेते हैं कौन कौन सी कंपनीज है इसके सेवनटीन सब्सिडियरीज। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं Abans agri warehousing logistics, Abans broking, उसके साथ साथ यहाँ पे Abans commodities, Abans enterprises, Abans finance, Abans global banking, फिर abans global, फिर international jewels, middle east realty and infrastructure, Abans securities, Abans investment management और इसके साथ लाइफ सर्ज बायोसाइंसेज। इन सभी में कंपनी जो है, इन सभी सेक्टर में कंपनी काम करती है। जैसा मैंने कभी कहा कि इसके लगभग सत्रह सब्सिडियरीज कंपनी जो कि देख सकते हैं यहाँ पे इतने सारे कंपनी इसके सब्सिडियरीज कंपनीज है। तो अब हम बात करेंगे इसके थोड़ा सा यहाँ पे रिकॉर्ड का। तो यहाँ पे इकतीस अगस्त 2022 जो कि रिसेंटली का डेटा है, रिकॉर्ड है, जो कि इनके कंसोलिडेटेड बेसिस पे कंपनी के पास लगभग जो है सो हंड्रेड एम्प्लॉयज़ का यहाँ पे कंपनी ने एम्प्लॉय किया है, जो कि एम्प्लॉय के मतलब कि नौकरी दी है हंड्रेड एम्प्लॉयज़ को लगभग इकतीस अगस्त 2022 तक का डेटा है, बाईस का डेटा यहाँ पे। और कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की अब बात करें तो ये एक इंटीग्रेटेड फाइनेंशियल सर्विसेज प्लेटफॉर्म है। अभी अगर देखिएगा तो फिनांस के सेक्टर में बहुत सारे कंपनीज जो है सो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है, तो कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई देखने को मिल रही है इस कंपनी में, फिनांस सेक्टर में, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में लगभग दो तीन का ipo भी आ चुके हैं फिनांस सेक्टर से रिलेटेड, तो इस वजह से इसमें भी बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव देखने को मिल रहा है। लेकिन एक इंटीग्रेटेड फाइनेंशियल सर्विसेज प्लेटफॉर्म है। इसके साथ साथ इसके ह्यूमन कैपिटल और ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पे कंपनी जो है ग्लोबल एक्सपोजर भी प्रोवाइड कराती है फिनेंशियल इनोवेटिव फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स का। रिलेशनशिप जो बनाई है क्लाइंट्स और मार्केट पार्टिसिपेंट्स के साथ बहुत ही स्ट्रॉन्ग बना के रखा है। स्टैंडर्डाइज ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स करती है कंपनी। इसके साथ अपना जो टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी का बहुत ही इफिशिएंट तरीके से यूज़ भी कंपनी करता है। तो कंपनी का जो परफॉर्म मॉडल है, बिजनेसेस है, बहुत ही शानदार है। अब इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है फिनेंशियल्स, जिसको अब हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो गाइस कंपनी के फिनेंशियल्स अगर देखिएगा, यहाँ पे नंबर सारे करोड़ में दिए गए हैं। एसेट्स का अगर देखा जाए तो यहाँ पे फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी में ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेल्व करोड़ का एसेट्स था, जो कि यहाँ पे कोविड पीरियड के टाइम में थोड़ी सी गिरावट आई थी इलेवन हंड्रेड एट्टी वन करोड़ का। फिर उसके बाद मार्च ट्वेंटी वन में भी कोविड पीरियड के टाइम में बहुत ज़्यादा गिरावट आई, ट्वेंटी टू में भी गिरावट देखने को मिला इलेवन हंड्रेड सिक्सटी एट करोड़ का। लेकिन यहाँ पे अगर रिसेंटली देखिए तो अगस्त महीने का ट्वेंटी थ्री में यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड थर्टी करोड़ का यहाँ पे एसेट्स में इंक्रीज हुआ। रेवेन्यू भी अगर देखा जाए तो रेवेन्यू लगातार गिरावट आ रही, twenty seven hundred seventy one crore था यहाँ पे फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी में। उसके बाद गिरावट होकर देख सकते हैं यहाँ पे सिक्स हंड्रेड फोर्टी सिक्स करोड़ का फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी टू में रेवेन्यू देखने को मिला था। गाइज यहाँ पे रेवेन्यू एसेट्स में तो गिरावट हो रहा है, लेकिन प्रॉफिट कंपनी का अच्छी इंक्रीजमेंट देखने को मिल रहा है। थर्टी नाइन करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट देखने को मिला है फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी में। उसके बाद फोर्टी फाइव करोड़ फिर सिक्सटी वन करोड़ यहाँ पे इंक्रीज हुआ, प्रॉफिट अच्छा इंक्रीज हुआ। नेटवर्थ भी अगर देखा जाए तो फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन करोड़ का नेटवर्थ है, जो कि इंक्रीज होकर सिक्स हंड्रेड सेवेंटी एट करोड़ का नेटवर्थ देखने को मिला। बहुत ही अच्छी नेटवर्थ होती हुई देखने ग्रोथ देखने को मिल रहा है। कंपनी पर डेट देख सकते हैं फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी में थ्री हंड्रेड एटीन करोड़ का डेट था, जो कि अब कम करके यहाँ पे सेवेंटी सिक्स करोड़ के आसपास की कंपनी डेट को रखी है। मतलब कह सकते हैं कंपनी अपने डेट्स को लगातार डाउन करती हुई देखने को मिल रही है। हाँ, यहाँ पे गाइस अब इसके ऑब्जेक्ट की बात करेंगे तो कंपनी जो है अपने N B F C subsidiaries जो है, जो कि अभी मैंने बताया था आर बी I registered में जब मैंने पी डी एफ आपको दिखाई थी, उसमें मैंने बताया था पावर पॉइंट में, यहाँ पे abans finance प्राइवेट लिमिटेड जो कि नाम इसके N B F C subsidiaries है, फिनांसिंग करती है कंपनी। उसके लिए कंपनी को जो है यहाँ पे Investment करने के लिए करना है। अब बात करें यहाँ पे N B F C loan तो प्रोवाइड कराती है, तो इसके लिए कंपनी को फंड्स भी चाहिए। गाइस अगर कंपनी लोन दे रही है तो लोन देने के लिए कंपनी के पास फंड भी तो होने चाहिए, तभी तो कंपनी कोई भी कंपनी फंड जो है सो लोन कर सके, लोन दे सके आपको। इस वजह से कंपनी जो है Investment करना चाहती है एन बी एफ सी सब्सिडियरीज में। इसके साथ साथ जनरल कॉर्पोरेट पर्पज़ के लिए, सॉरी जनरल कॉर्पोरेट पर्पज़ के लिए ipo लाया गया है।
अगर हम इसके टेंटेटिव डिटेल्स की बात करें तो 12 दिसंबर को ये ipo ओपन हो रहा है नेक्स्ट वीक और 15 दिसंबर को ये क्लोज हो जाएगा। दो रुपये का फेस वैल्यू रखा गया, two hundred fifty six to two hundred seventy rupees per share की प्राइस बैंड रखी गई है। 55 शेयर्स की लॉट साइज है, 345 करोड़ का इशू साइज, जिसमें से 102 करोड़ के आसपास की फ्रेश इशू किया जा रहा है और ऑफर फॉर सेल 243 करोड़ का किया जाएगा। बुक बिल्ट इशू ipo है, एनएसई बीएसई दोनों में लिस्टेड हो रही है। इसमें गाइस एक अच्छी खबर ये है कि क्यूआईबी को मात्र 10% का ही ऑफर दिया गया है। रिटेल एनआईआई मतलब जो कि एचएनआई बोलते हैं उनको 30% की ऑफर दी गई है। और अच्छी खबर ये है कि रिटेलर्स यहाँ पे बहुत ही मैक्सिमम जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, 60% की ऑफर दी गई है रिटेलर्स को। मतलब कि कह सकते हैं कंपनी जो है रिटेलर्स से बहुत ज़्यादा फंड्स रेज करना चाहती है, इस वजह से रिटेलर्स को ही ज़्यादा जो है सो होल्डिंग्स दिया गया है। अगर हम इसके प्रोमोटर की बात करें तो मिस्टर अभिषेक बंसल कंपनी के प्रोमोटर है। अलॉटमेंट डेट यहाँ पे 20 दिसंबर का रखा गया है, 21 दिसंबर को रिफंड इनिशिएट किया जाएगा, 22 दिसंबर को शेयर्स डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होंगे और 23 दिसंबर को लिस्टिंग डेट रखा गया। वहीं प्राइस की बात करें तो वन लॉट अप्लाई कर सकते हैं रिटेलर्स मिनिमम, जिसमें आपको सेवन फिफ्टी फाइव शेयर्स मिलेंगे और fourteen thousand eight hundred fifty rupees का मिनिमम अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो और अगर हम यहाँ पे मैक्सिमम जो है थर्टीन लॉट्स ही अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको one lakh ninety three thousand rupees के आसपास का ही पे करना होगा। प्रोमोटर होल्डिंग जो है ninety seven point four two percent का है और प्री इशू और अलॉटमेंट होने के बाद seventy two point zero nine percent की होल्डिंग्स रह जाएगी। यहाँ पे अगर देखिएगा गाइस तो फिनेंशियल्स जो है इसके फिनेंशियल के अकॉर्डिंग और कंपनी के फंडामेंटल के अकॉर्डिंग पहले देखें तो बहुत ही शानदार तरीके से कंपनी परफॉर्मेंस देखने को मिला। बहुत ही अच्छे सेक्टर में भी काम कर रही है, कॉम्पिटिटिव है इस सेक्टर में, कम बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव कॉम्पिटिशन तो है, लेकिन फिर भी गाइस कंपनी अच्छी परफॉर्मेंस है। और अभी कोविड पीरियड के टाइम में फिनेंशियल्स में गिरावट देखने को मिला था, लेकिन अगर वो रिसेंट फिनेंशियल परफॉर्मेंस देखा जाए अगस्त के महीने का जो मैंने अभी दिखाया था, तो कंपनी का जो प्राइस है बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली प्राइस है, जो कि यहाँ देख सकते हैं टू हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ का बहुत ज़्यादा प्राइस रखा गया है। इसलिए और साथ में हाईली कॉम्पिटिटिव सेगमेंट में भी काम करता है, जो कि फाइनेंशियल सर्विसेज में काम करता है। ipo एलोकेशन जो है यहाँ पे क्यूआईबी को टेन परसेंट, एन आई आई को या थर्टी परसेंट, रिटेलर्स को सिक्सटी परसेंट का जो दे रही है, ये बहुत ज़्यादा कंसर्न रेज कर रहा है। इसलिए इसको मतलब कि कह सकते हैं अगर आपके पास फंड्स है, अगर आप इसमें होल्डिंग करना चाहते हैं मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप होल्डिंग करना चाहते हैं तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब हम लोग इस ipo के gmp के बारे में डिस्कस कर, करते हैं कि इसका रिसेंट gmp अभी कितना चल रहा है। तो इसका gmp यहाँ पे देख सकते हैं ट्वेंटी वन रुपीज़ का gmp है और seven point seven eight percent की यहाँ पे लिस्टिंग मिलने के चांसेस है आज के सिनेरियो के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर देखा जाए यहाँ पे तो gmp में थोड़ी सी इंक्रीज होती हुई नज़र आई है कल से, यहाँ पे एट दिसंबर से यहाँ पे नाइन दिसंबर का देखिएगा तो gmp में इंक्रीज हुआ है, बारह बजकर बयालीस मिनट में डेटा अपडेट किया था, जो कि थोड़ी सी इंक्रीज हुई है। लेकिन यहाँ पे मेरे लिए कंसर्न ये है कि कंपनी यहाँ पे क्यूआईबी को टेन परसेंट का ही ऑफर दिया गया, जबकि क्यूआईबी को फिफ्टी परसेंट का ऑफर दिया जाता है, लेकिन यहाँ पे क्यूआईबी को टेन परसेंट का ही ऑफर दिया गया। ये मेरे लिए एक कंसर्न रेज कर रहा है कि इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं। बाकी गाइज यहाँ पे जब तक इसका ओपन नहीं होगा, इसका ट्रैक रिकॉर्ड डेटा को ट्रैक नहीं करूँगा तब तक मैं बता नहीं पाऊँगा कि इसमें अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं। लेकिन अभी के अकॉर्डिंग आपको क्या लगता है अप्लाई करना चाहिए या फिर नहीं? गाइज ये वीडियो एक एजुकेशनल पर्पज़ के लिए था, आ, इसमें प्रॉफिट लॉस से मुझे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये मैं आपको इसका सिर्फ नॉलेज दे रहा हूँ कि Abans Holdings किस तरह से परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, और ताकि आपको ipo से रिलेटेड सारी अपडेट्स मिलते रहे। और गाइस इस ipo से रिलेटेड मैं रेगुलर अपडेट्स करता रहूँगा, जब भी ओपन होगी ipo तब से मैं इसका जो है सो अपडेट्स करता रहूँगा, सब्सक्रिप्शन वगैरह जो है सो एनालिसिस करता रहूँगा। तो अब हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.